अब भी मीडर क्लास का आदमी जो दस अजार है वो एक महिने में एक बार खाना काना जाएगा तो क्या उसमें भी जीएश्टी उसको देना पड़ता है तेल की बात करो तो तेल आज 17 रुपे में मिलता है ताज 200 रुपे किलो है उसमें भी एसा बरश्टा चार है कि BJP के ही जो नेता है उन्होंने बड़े-बड़े गोडां करके स्टॉक किया है और बाहर उसको ऐसा बोलते कि सड गया है बीगड गया है ऐसा करके गोरक दंदा च बीड है अछिजी ने बड़ा दिया मुपे बोलता हूं मैं तो यह कं करने की महघाई करने की बात करते थे अच्छे दिना ऑने की बात करते थे 15 लाग खाते में आने की बात करते थे उसमें एक भी बादा उनका सफल हुआ तो दिखाई कोई मिLekiem 0. fatherCH9 आने को एने वाठी कि उनके लोगों का पैसा पहले ही जेंज हो गया था एडवैंस में, इसे वक्त मैं गज्राथ विद्हां सव सफ चेत्र के बघोरिया विद्हां सव सबाचेत्र 136 और रखना चेत्र का फ़ी लोग का नजर है आईसे ऐसे लोग चुनावी जिनके पास अथा समपती है जो भी पाटी के हो और हमारे साथ अभी एक कॉंग्रेस के नेता मिल गये हैं और कॉंग्रेस के पिछले बार की बात करूं तो पिछले बार साथ 70 सीट आया था और बाकी जो अन पाटी है उन लोगा सीट जो आया था भीजेपी का निनान में सीट लेकिन इस बार अगर देखा जाए सर्वे में तो एंडी टीवी के अनुसायर तीरपन से अंठावन सीट के आसपास लग रहा है कि इन लोगा आएगा लेकिन अभी हमारे साथ कॉंग्रेस की एक अच्छे नेता हैं जो यहां के अस्थानिय नेता है और क्या नम हुगा आपका कि भी तो देखो रही है लेकिन तो हमारी मेनत कर रही है लेकिन अभी चानल में जो पुबलिक पर है अभी 27 साल में जो जंटा पार्टी बोल रही है कि हमने यह किया वो किया तो 27 साल में खाली बीजेपी ने जो अबी में तो बोलता हूं कि अभी जो हमारी साट या सत्रा सीटे आती है अच्छा काम किया है तो उनको पुबलिक में प्रचा करने की जरुव नहीं है पहली टो बात मेरी यह है भारतिये जनतापाडी अभी बोल रही है कि हमारी 182 सीटे आर रही है तो मैं उनको यही बोलता हूँ, चाहता हूँ, कि उनके सामने हम आम आदमी या कॉंग्रेस को हमको प्रचा करने की जरूने, आप भी प्रचा मत करो, तो पब्लिक डिस्टार करेगी कि कितनी सीटे आती है, तो इतने साल से, 27 साल से लगातार एक ही पार्टी के सरकार है, उसे पहले आपकी सरकार थे, आपके सरकार से पॉब्लिक ना फूस हुए तभी तो आपको हार करना करना पड़ा, अगर बीजेपी अच्छा कर रहे हैं, तभी तो इतने साल से जित्ते आ रहे हैं, बीजेपी आ रही है, जो भी हो आ रही है, लेकिन अभी पहले की बात और अभी कि जो इलेक्शन अभी 2022 का आ रहा है है रहा है है रहा है मतब है तरी को रिजन है पात तरी को चुनाओं का इलेक्शन है अभी उसमें जनता ही बताएगी कि हमारी सीथे कितनी आएगी या बीजेबी किने गए और दूसरी बात में बोलो के पीम नंदर मोदी अभी उनको के आ गए है मोदी जी आ रहे है तो भी नीचे मतलब नीचे गुजराद में प्रचार करने की जरू नहीं है अभी आप एक लेवल सोचे ना अभी के दोरान अभी कॉंग्रेस के राज में प्राइम मिनिस्टर जो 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 बीर रहे चुके है वो एमेले की जो चुनाओं आते वो लोग वीदान सब के विदाय के उनको आना चाहिए तो वो लोग क्यों आ रहे हैं अभी उनको डरतो है अभी इन लोगों ने इतने साल तक 27 साल तक में यह बताई है कि एक आदमी का सेलर अभी 10,000 से 15,000 हुआ है बराबर उन्होंने बोला कि हमने बहुत अच्छा किया है तो मैं मीडल क्लास के जो 15,000 लोग 15,000 के सेलरी जो हो रही है उनके एकाउंट में कितनी बचात हुई है मैं यह देखना चाहता हूँ अभी बीजेभी बोल रही है बराबर जो मीडल क्लास के लोग है जो बचात होनी चाहिए आज एक साल में 2 लाग 15 लाग सब के बाद में जीरो एकाउंट है उस पे मतलब महेंगा इतनी बढ़ गई है कि सब लेना ज्यादा पड़ता है पैसा लेकिन आपके जब सरकार था उसमें क्या उस समय में हमारी सरकार में जो एक टाइम खा रहे थे ना एक टाइम नहीं हम तीन साल में कंपनी कोई परमेंन करते थे जबी अब मोधी सरकार आये तब से अभी एक भी कंपनी में परमेंन की बात छोड़ दो क्वांटाक सिस्टम ही कर डाला है कुछ मतला पर जो होना चाहिए वह हुआ नहीं है और दूसरा सीक्षन बेच डाला है पूरा जो सरकारी जो स्क करन हो रहा है तो सरकार की खाते में आय भी बर रहा है जिससे डिवलोप्मेंट हो रहा है तो डिवलोप्मेंट की बात करो जब मोधी जी बोल रहे थे तो वह पहले चुना में बोलते कि हमको में मीडल क्लास के खाते में 15 लाक मिलेंगे वह तो भी मिल नहीं रहे है किसी को किसी को नहीं मिला, फिर पहले में तो मॉदी जो को यह बोलना चाहता हूं कि पहले आप गुजरते में आये तो पहले जो अब आदे जुठे के ए वो पूरे करो पबली को में अभी कॉंग्रेस का वाट देता हूं बराबद चलो में बीजेपी को देने वालों पहले मेरे खाते में 15 लाग डाल दे और उन्हों अभी इतना सिस्टम भीगाड़ा है कि अभी मतलब जो स्थानिक जो कंपने आती है स्थानिक कंपनिया में पूरा सेरिंग कर दिया है क्य आदमी को ही लेना है ऐसा है अच्छा यानि बेरोजगारी तो भी चल गई है अभी तो समझे अभी मेरे जैसे 15 या 20 अजार सेलरी के होगा पर जब नीचे आप सर्वे करोगी इदे ररोली गाव में तो मैं आपको दिखाऊंगा कि उदर 7 अजार या 10 अजार सेलरी में लोग खाते थे अभी बीजेपी के राज में हम एक नहीं बीवी और पती और पत्नीक दोनों को कमाना पड़ता है तब भी जाके घर पूरा नहीं होता है पढ़ाई लर्के की और खाना खर्चा यह सब होता है और दूसरा जो गोटाला उन्होंने किये है जी एस्टी कॉंग अभी मेडल क्लास का अदमी जो 10,000 है वो एक महीने में एक र खाना काना जाएगा तो क्या उसमें भी जी एश्टी उसको देना पड़ता है तील की बात करो तो तील आच 17 रुपे में मिलता था था जो 200 रुपे किलो है उसमें भी इसना बरश्टा चार है कि BJP के ही जू ने आप अपना जैसे कि ये भाई सब दुकान खोले हुए है तो अभी सब पर लिखे ये जलेवी अर भज्या निकालेंगे हम ये पर हम पढ़ेंगे रोजगार की इसलिए बात कर रहा हूं आप कितने तब पर लिखे हैं अभी इसके पास जो मोदी जी ने एक एमप्लोईश की ड्यूटी दिया होता तो ये ऐसा जला भी गुमना रहा था समझे ये गोल जलेवी ने गुमा था ये बस एसे कॉम्पूटर पर बैठके ट्राइपिंग करके ऐसे अब इस चारीज अजार लेता अब इस से पूछिए कि ये कितने करोजगार दे चुके है आप यार रोजगारी था तो ये राजस्ता से आज चुआ है देखका अभी मोधी जी ऐसा बोल रहे थे के रोजगारी मिल रही है बड़ाबर तो जो हमारा जो गुझ्रा थे पर एम पी उपी से सब लोग इधर क्यों आते अब समझे तो फिर एम पी उपी से इधर उपी ने बीहार भी अच्दश्न बीहार भी है एम पीऊ बीहार कि पादा है कि 17 साल में मोदी जी ने कितनी कमनी बनाया नाया कैसे बनाया है। आप बोर रहे हैं कि MP, UP बताए उधर से लोग इधर कियो आ रहे हैं। कि यहाँ पर इंडस्ट्री जादा मोदी जी ने लगवाया है। तो पर उद्धा नहीं लगवाया है। यह तो कॉंग्रेस की ने लगाया है, मोदी जी ने इदर कुछ सरकार था, तो अडानी अम्बानी जो आज इतना जो सबसे ज़्यादा मीर विक्तिप बने हुए है, क्या थे? नहीं ना, अभी ही बने हुए ना, अभी उनिका कंपनी ये सब ज़्यादा रोजगार लोगों को मैं वही बुल रहा हूं कि मोदी जी को पहले में उनको बताई ये मुझे दील करवाई है, कि आपना कौंड़ सी कमनी बने ही सत्ता है, मुझे वो तो जाना जे ना, मेरे इसाथ तो कोई कमनी नहीं बनी, अब जब ये सब पूरानी कमनी है, वो तो जो चल रही थी उसको भी बन कर दिया, अभी देखिये, बीजिली की बात कीजिए, तो अभी दो पांच रूपे बढ़ गया है, तो जब उसको प्राइवेट एक्टर क्यों किया, जब कमनी गवर्मेंट चल रही है, तो उसको बन करने की जरूरत क्यों थी प्राइवेट एक्टर में क्यों डाल दिय चलिए, ऐसे ही LIC भी हुआ है, बहुत सरे कमपनी को जो अच्छा चल रहा था, उसको भी नीजी करन किया जा रहा है, और यहां तक की BSNL को भी नीजी करन करने की बात्चित हो रही है, जो BSNL, यानि की 5, यहां पर अभी तो 3G, 4G ही अस्पेक्टरम में चल रहा है, और यह यहां पर Airtail और G.O. यह सब 5G लाउंच कर रहा है, लेकिन 5G का यहां पर स्पेक्टरम उन लोग को बेज दिया जाता है, लेकिन सबसे पुराना कमपनी BSNL उसको नीजी बिल पा रहा है, सोचनी की बात है, और कुछ बहना चाड़े, इन लोग से भी जानने दीजे, आप मुझे अभी दूसरा एक गोटाला बहुत बढ़ा है, क्या गोटाला है? जो मोबैल के टावर रिचाज आता था, ठीक है? तो पहले इंकमिंग फ्री थी, कोंग्रेस के राज में जो इंकमिंग आती वो फ्री थी, अभी जो दूसरा गोटाला और सेटिंग इतना बढ़ा कि है कि 28 days, अब जब रिचाज करों, इंकमिंग भी प्यासा देना पड़ता है, क्या आपका जो सरकार बनेगा तो पूरे गुजरात में, हाँ, इंकमिंग फ्री होगा, आप करवा दीजेगा, नहीं में सरकार करेगी, जो ग्यारा सो का बोटल चार रहे, वो बार सो पंसो में ह होगा, तो आप तो एक छोटे से परखंड का लीडर है, तो आप पूरे स्टेट लेवल के लीडर से बात करेंगे ये चीज के लिए, उस तो है ना मेरा लेवल, मानेंगे ना, तो हमारी सरकार तो यही तो मैं चल रहा हूँ, ऐसे दिखावा तो नहीं कर रहा हूँ ना, लोग सभा की बाता है, देख अभी हम हा रहे हैं, उसमें अभी पब्लिक पा तो डिसीजन है, हम तो कह रहे हैं के हमें वाट दो, अभी जब महंगाई के बारे में हम लोग प्रचार कर रहे हैं, कि महंगाई बढ़ रहे हैं, इसलिए हमको वाट दो, तो हमारी थोड़ी है कि गेस का बोटल है, सीक्षन है, बीरोजगार है, कमनी जो 365 डिसका है, जो कमनी में लेंगे, हमारी तो एक पॉलिसी है, लेकिन अभी जब यह लल रहे हैं मोदी जी, तो उनका तो कोई पॉलिसी ही नहीं है, 27 साल से एकी देगार है, बस आज आते हैं मोरे बड़ी सभा लेके, पालतू का खर्चा है, बड़े बड़े बेनर लगा दे, कितने, 10-10-15 जार के बेनर लगा दे, करते गया है, कुछ नहीं, चलिए, और और भी लोग है यहाँ पर, आपके क्या नहीं होगा, बगवान बई, एक है, यह है, गुजराद से, किसको ओट देगे, बई वोट की ब आठ, सित्यर ऐसा देए, अभी महंगाए कितनी है, बहुत महंगाई है, बहुत है, बड़े बड़े बात लोग का अच्छा होगा, अभी हमारा कॉंट्रेक्ट वाले का 35-30 रूपया मिलता है, परड़े का, बड़े का, बड़े है, उसमें जो हम लोग हमारा गुजरा करने क जाएगा, तो कुछ नहीं होगा, इसके लिए मैं तो नरेंद्रा मोदी को बोलता हूँ, तो हमारी सरकार जो है, उसमें यह भी ध्यान रखो, हाली बड़े लोग और छोटे तुमारे जो है, कंपनी वाला, उनको भी मत देखो, यह जो आदमी लोग है, उसको भी हम लोग को भी आउट कर दिया, तो हो कहा जाएगा, अदमी, अभी मेरा 52 यॉर्स है, बराबर है, तो कहां भी काम भी नहीं मिलागा, बहुत बहुत जुखी बात है, दुख की बात है, यह देखिए, दुकान किये हुए है, क्या नाम हुआ सर आपका? मेरा नाम करीम भाई है, क्या है क्या लग रहा है, इस वार सरकार किसकी बनेगी? मेरा नाम कि ठ्याली जो 2 रुपय में मिलती थी, 5-8 रुपय की कर दी, हर चीज में दुखना, डाइगुना, तीन गुना रेट मोदी जी ने बढ़ा दिया, मुपे बोलता हूं में, तो यह महगाई कम करने की बात करते थे, अच्छे दिन आने की बात करते थे, 15 लाग खात में आने की बात करते थे, उसमें एक भी बादा उनका सफल हुआ तो दिखाए कोई मेरे को, काला अधन भी लाने का वापस बादा किया थे, वो तो आने वाला ही नहीं था, क्योंकि उनके लोगों का पैसा पहले ही चेंज हो गया था, एडवन्स में, में किसी पक्स का विरो किया था, आज वही जियेटी 12 टका, 15 टका, 28 टका, 36 टका तक है, उनका वो जो सस्ता देने का कानून की तर गया है, यहां तक कठोड, चावल, दूड, ड़, छास, सब में जियेटी लगा दिया, तो आम आजमी का रेट भी उतना नहीं है, उतना उतना पैसा ले, जो मजोरी करके कामाता है, एक महीने में पांच-छे, साथ अजार रुपया लेके आता है, वो पूरे महीने में क्या, जो 1150-1200 में तेल के डिबा कपाश्या का मिलता था, वो अच्छाई सो तक पहुच गया, आज भी 2450-2500 रुपया है, हर चीज का रेट दुगना कर दिया है, बस, उ उनका खर्चा, उनका पोश्टर, उनका बॉडर 500 करोड, 1000 करोड ऐसा खर्चा उनको करने का, लेकिन उनके खर्चे में काप नहीं करने की पब्लीक के उपए, जादा से जादा रग दिया भार, यही कहना चाहता हूं, तो देखिए, यह खास करके वीडियो इतना से एर कर द अब देखिए, यह सब जो है, यह सब चोकलेट बगएरा है, यह सब चार ना आठना में मिलता था, लेकिन आम मिलता है कितना पांच रुपे में एक मिलता है, कितना समस्या हो गया है, मागाई चरम सिमा पर है, यह मैं नहीं, जनता लोग कर रहे हैं, पुरे देश चांदता कितना मागाई बढ़ा हुगा है, जो लोग बोलते हैं, कि में गई नहीं है, उनकी आमदानी महिने की लाग, सवा लाग, नेल लाग, पचास हजार, साथ हजार होगी, लेकिन जो आठ हजार में घर चलाते हैं, उसको पूछो कि में गई है कि नहीं है, जलिए, बहुत में आप कलेक्टर कचरी में जाके देखो गेना तो इतना डगला हो गया आवेद्यम पत्रगा इसको नोगरी से निकाला इसको फालतु में फसा दिया में अदे देखलो अभी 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 मीडर कश के जो नेता बंद का किसी को सोख है नहीं नेता कब बनता है जब आपकी सरकार किसी भी कमणी में जाते हो, उसको निकाल देते हो, ड्यूटी से, तब जैसे हमारे देश से कोई बंदे जाते हैं और बुलते हैं कि उसको नोकरी दो, रोजगारी दो, तो उसका दर्वाजा खड़काता है, ये एक वीक पॉइंट है, बीजे भी क्या, चलि धिजे ले क Shivकाता है, वीक पॉइंट है।